नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्ष्मण और मेरे चैनल ऑलराउंडर पर आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको लेकर आया हूं दौसा ज़िले और जयपुर ज़िले की सीमा पर बसे गांव हेमल्यावाला में। और दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही पुराना भैरूजी का स्थान है। ये भैरूजी लगभग जयपुर जब जयपुर की बसावट हुई थी, जयपुर जब बसा था उससे पहले का भेरुजी यहाँ पे हैं। ये जयपुर की इधर सीमा पे हैं और इधर से दौसा की सीमा पे हैं। और ये बहुत पुराना मंदिर है और बहुत तात्कालिक भैरूजी है और इनका नाम उगाड़मल जी है और ये इनको खेजड़े वाला वाला भैरूजी भी कहते हैं। हम आपको आगे पूरे वीडियो में भैरूजी और यहाँ छोटे छोटे उनके जो बने हुए स्थान है वो दिखाने वाले और भैरूजी की महिमा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। हाँ तो दोस्तों मैंने बताया था आपको कि ग्राम हेमल्यावाला में जो भेरुजी महाराज है उनका स्थान है, वो आप देख रहे होंगे कि मंदिर श्री भेरुजी महाराज, और आप देख रहे होंगे भेरुजी महाराज की जो मूर्ति आ रही है मैं आपको आगे से दिखाने वाला हूँ और पूरा वीडियो देखिए दोस्तों। ये दोस्तों ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ कि भेरुजी महाराज यहाँ कैसे उत्पन्न हुए और यहाँ कैसे आए, और हो सकेगा तो हम यहाँ किसी का इंटरव्यू भी लेने की कोशिश करेंगे। हाँ तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि भेरुजी महाराज का जो मंदिर है और जो चबूतरा है उसके अंदर हम प्रवेश कर चुके हैं। ये महाराज की जो मूर्ति है ये पधराई गई हुई है यहाँ पे। और दोस्तों ये जो ये मंदिर परिसर है इसमें ये मार्बल लगा हुआ है, जो पत्थर लगा हुआ है, ये रेलिंग लगी हुई है, ये भक्तों ने लगाई थी। और यहाँ जो आते हैं जिनको बाबा फल देते हैं वो यहाँ ये कुछ न कुछ करवा के ज़रूर जाते हैं। दोस्तों इनको खेजड़े वाला भैरू क्यों कहते हैं? क्योंकि जब ये भैरू महाराज का यहाँ पदार्पण किया गया, यहाँ जब भैरू महाराज को यहाँ पधराया गया तब यहाँ ये खेजड़े का पेड़ छोटा सा था और ये तब पधराया गया था जब जयपुर में वो कोर्ट में जो जयपुर बसा था तब यहाँ भैरू जी महाराज को पधराया गया था। और ये खेजड़े का एक छोटा सा पेड़ था, उनके नीचे ही ये आके गिर गए और इनको यहाँ पे फिर गांव वालों ने पधरा दिया। और इसका जो आगे पूरी कहानी है वो यहाँ एक बाबा रहते हैं, वो हम उनसे हम पूछेंगे, वो भी हमें सारी बता देंगे कि ये कहाँ से तो आए और यहाँ पे कैसे इनको पधराया गया। और वो यहाँ पे आज छः सौ सात सौ साल पुरानी बात होगी तब से यहाँ यहाँ पे ये बसे हुए हैं बाबा और यहाँ लोगों का भला कर रहे हैं। और जो ये जो ये निर्माण देख रहे हो आप चारों तरफ इसके आप ये निर्माण देख रहे हैं, इधर मेरे पीछे जस्ट ये निर्माण कुछ भक्तों ने और यहाँ गांव वालों ने करवाया है। और जो इधर अभी आपको दिखाएंगे ये चद्दर बने हुए हैं, ये भी गांव वालों और भक्तों के द्वारा ही करवाया गया है। एक पक्के कमरे का निर्माण भी भक्तों और गांव वालों ने ही करवाया है। और यहाँ पे भैरू जी महाराज के दो अभिन्न अंग झाड़ू बाबा और केसरमल बाबा, ये दो अभिन्न अंग भी यहाँ पे उपस्थित है। और जो भैरू जी महाराज के दो चेले हैं वो भी यहाँ हैं, उनका भी मैं आगे वीडियो में आपके पास अभी जिक्र करूँगा। और अब देखिए दोस्तों पूरा वीडियो, और बहुत शानदार वीडियो होने वाला है। अब हाँ तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि यहाँ एक बाबा रहते हैं, वो ये भैरू जी महाराज की सेवा करते रहते हैं और वो चौबीस घंटे यहीं पे रहते हैं। उनसे और इनसे पूछते हैं इनका नाम क्या है और ये भैरू जी बाबा का स्थान यहाँ कब से है और बाबा का इतिहास हम इनको पूछते हैं। बाबा क्या नाम है आपका?
ना भगवान राम कौर कैसे बनतो हाँ।
आपका नाम राम कुमार है। और बाबा आपका?
श्री कृष्ण।
अच्छा, आपका नाम श्री कृष्ण है। तो बाबा आपको पता है क्या भेरुजी महाराज का स्थान यहाँ कब से है और ये कैसे यहाँ इनका वो आता?
जयपुर पसी ने जयपुर छह सौ साल का जयपुर ने।
हम्म, हम्म,
जयपुर पसी जित जित कोई स्थान चाहिए
अच्छा हाँ तो बाबा ये यहाँ पे जो भैरू जी महाराज का स्थान है, आप कह रहे थे कि खेजड़ी की जड़ में है, वो यहाँ कहीं से लाया गया है, तो आप अच्छा ये कहीं से लाया गया आपको कहाँ?
हाँ खेज खेजड़ी की जड़ में है। हाँ ये लादी हुई है मूर्ति, मिली हुई मूर्ति से।
अच्छा मिल, मिली हुई मूर्ति है। अच्छा तो आप बता रहे थे कि उधर बालाजी महाराज के पास कहीं।
बालाजी महाराज ने तलाई की पाल पे थे कोई स्थान।
अच्छा।
अरे हम बहुत मात मारे सर।
अच्छा अच्छा।
यही ना आज भी यहाँ कहते देश साधा को देश बास कहते अतरा देश साधु मात मारे जाइए
अच्छा अच्छा। आप बता रहे थे कि कहीं गाड़ी में कहीं लेके आ रहे थे फिर कहीं, हाँ पूरा बताओ।
हाँ हाँ। उंडा सो बालाजी गोडिया सो गाड़ी में ले जा रहा ले जा रहा था कोड़े माता गोडिया चावण माता गोडिया।
हाँ। हम्म
फिर इंडा उंडा के सकोरिया खेड़ा पेड़ तो ना शौक हमारा पोचा को शौक।
हम्म।
फिर इंडा उंडे रह गया था।
अच्छा तो फिर यहीं इनका स्थान बना दिया और यहीं लोग पूजने लग गए।
इंडे बना दिया। हाँ।
तो ये खेजड़ा तो अभी सूख गया और वहाँ दूसरा खेजड़ा लगाया है। यहाँ पे ये जो ये निर्माण ये जो ये करवाया है किसने करवाया बाबा?
ये गांव गांव करवाए।
हाँ, बाबा सारा ही गांव ने करवाया है फिर?
नहीं ये सब सब भक्त लोगों को भी है, ये मारमल भक्त लोगों की भी है, ये रेलिंग भी भक्त लोगों की है और गांव को भी शो गई मैं।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
कोई चादर ले आई थे, कोई कमरा कराई थे, कोई डोली कराई थे। ये करोड़ी लाल मीणा का
अच्छा ये दो रूम में जो जहाँ आप बैठे हैं वहाँ एक करोड़
करोड़ी लाल मीणा जी
करोड़ लाल
और बाबा यहाँ पे कितने लोग आते हैं क्या?
बहुत आते हैं।
मेला कब पड़ता है?
मेला भरता है साहब नौरता में, भादवा में, भादवा का नौरता में।
भादवा के नौरता में। अच्छा और यहाँ पे बाबा इतने लोग क्यों आते हैं, क्या कारण है? कुछ तो रीजन ही होगा बाबा, इतना क्या फल इस पे।
बाबा बाबा को मतलब लिया थे, बाबू बांझड़िया ने बेटा दियोड़ो थे, बांझड़ी रहेगी जिन्हें बेटो दियोड़ो थे या बाबा।
अच्छा। अच्छा बाबा
तो ये माला आज भी कोई विश्वास कर लियो ने ये सब कुछ आनंद से।
ये बात है। तो देखो आपने सुना कि बाबा बता रहे हैं कि कहीं से लाए जा रही मूर्ति थी और ये यहाँ पे गिर गए और खेजड़े के पेड़ के नीचे आज भी वही खेजड़ा है, आपको मैंने बताया था कि ये खेजड़ा अब सूख गया है, पर दूसरा वहाँ वापस खेजड़ा हो गया है और एक नीम भी हुई है। और यहाँ जो ये विकास कार्य हैं जो जनता और सभी लोग मतलब गांव वाले सभी सहयोग से मिलकर करवाते हैं। और हाँ तो दोस्तों मैंने बताया था आपको कि जो केसरमल बाबा है वो भैरू जी बाबा के थोड़े से ही पास में है और ये केसरमल बाबा का स्थान है। और आप देख रहे होंगे ये केसर बाबा, केसरमल बाबा की दो छोटी छोटी मूर्तियाँ लगी हुई है। दोस्तों ये भी तभी के बन, तभी का मंदिर है जब बाबा यहाँ का उद्गम हुआ था, तभी से ये इनके साथ की मूर्तियाँ हैं। हाँ दोस्तों मैंने बताया था आपको कि बाबा के यहाँ झाड़ू बाबा का भी स्थान है, वो झाड़ू बाबा का यही स्थान है जो तीन छोटी छोटी मूर्तियाँ लगी हुई है, ये झाड़ू बाबा का स्थान है। और दोस्तों इनके अलावा यहाँ पे भेरुजी महाराज के जो चेले हैं उनका भी स्थान है। यहाँ पे एक स्थान तो यहाँ पे है और एक यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, ये स्थान भी भैरूजी बाबा के चेले का ही है। और ये महाराज का जो मंदिर है आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप किले देख सकते हो दोस्तों। ये निर्माण ये भक्तगणों के द्वारा करवाया गया है। और दोस्तों यहाँ पे काफ़ी अच्छी जगह है और ये बहुत ही शानदार और बहुत अच्छा स्थान है दोस्तों। यहाँ काफ़ी लोग आते हैं और नवरात्रों में और चैत्र नवरात्रों में, भादवा के नवरात्रों में काफ़ी बड़ा मेला लगता है दोस्तों। ये काफ़ी प्रसिद्ध और फल देने वाले बाबा बहुत शानदार स्थान है दोस्तों। हाँ तो दोस्तों जो अभी वो भक्तगण बता रहे थे कि वो बालाजी महाराज जो तलाई की पाल पे हैं वो यही हैं। और अब हम बालाजी महाराज की हम आपको दर्शन करवा रहे हैं और हम आपको तलाई की पाल भी बता रहे हैं जहाँ से वो भैरू जी महाराज का भैरू जी महाराज को ले जाया गया था। हाँ तो दोस्तों वीडियो में जिक्र हो रहा था जो बालाजी महाराज का, वो यही बालाजी महाराज हैं और इनके जस्ट पीछे तलाई है और वहीं से उन भैरू जी महाराज की मूर्ति को ले जाया जा रहा था इस गांव के किसी मन चामुंड माता के मंदिर के पास पधराने के लिए। तो दोस्तों वो भैरू जी महाराज वहीं गिर गए, मूर्ति वहीं गिर गई और उसी खेजड़ी के पेड़ के नीचे उनको पधरा दिया गया। और अब मैं आगे वीडियो में वो तलाई की पाल भी बताऊंगा जो अभी बिल्कुल फ़िलहाल वो तलाई जैसी दिखती नहीं है। और यही वो बालाजी महाराज है। इनका ये मंदिर बाद में बनाया गया है, पहले यह मंदिर नहीं था। हाँ तो दोस्तों मैं बता रहा था कि जो जिस तलाई से भैरू जी महाराज को ले जाया गया था वो यही तलाई थी, यहीं बताई जाती है। अब यहाँ तलाई जैसा कुछ भी नहीं है, बट जो ये पाल ये ऊंचा सा लग रहा है कि हाँ यहाँ कालांतर में कभी तलाई हुई होगी, वो यही जगह है। और वहाँ थोड़ा सा ऐसा झिलार सा दिख रहा है, जिसका मतलब यहाँ कभी पानी का कोई तलाई या तालाब कुछ रहा होगा, वो इसी तलाई और तालाब की बात कर रहे थे। I hope दोस्तों कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो में मैंने आपको भैरू जी महाराज और केसरमल बाबा, झाड़ू बाबा और भैरू जी महाराज के चेले और जो जहाँ से भैरू जी महाराज का उद्गम हुआ वो बालाजी का स्थान, वो मैंने आपको सब दिखाया है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए हमेशा लाता रहता हूँ। अगले मिलते हैं दोस्तों अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।